ब्रहुभाजी के दुर्गा कवच में वर्णित नौ दुर्गा नौ विशिष्ट आउशधियों में विराजमान हैं। ये नौ दुर्गा वास्तों में देव्य गुणों वाली नौ आउशधियां हैं। ये वशधियां प्राणियों के समस्त रोगों को हरने वाली और रोगों से बचाय रखने के लिए कवच का काम करने वाली हैं। ये समस्त प्राणियों की पांचू ग्यानेंद्रियों और पांचू करमेंद्रियों पर प्रभावशाली हैं। नोदुर्गा को लेकर धार्मिक और आधात्मिक महत्तो है ही, साथ ही स्वास्ति की लिहाद से भी नौरात्र का महत्तोपूर्ण स्थान है, विशेश महत्तो है। नोदुर्गा के नो रूपों को आउशदियों के प्रतीक के तोर पर भी जाना जाता है। नोदुर्गा में उन्ही देवियों की विशेश पूजा करनी चाहिए। अधियों से लेकर प्रिकति के भी देवियों के स्वरूप माने जा सकते हैं। जिन लोगों को जो बीमारियां हैं वो उसी हिसाब से पूजा अनुष्ठान करेंगे। तो सम्मंधित रोगों में भी नौरात्र शुब भल देने वाले साबित होंगे। देवी के इन स्वरूपों को हम स्वास्त की संजीवनी देने वाला मान सकते हैं। नोदुर्गा का नौम रूप सिद्धदात्री है जिसे नाराहिनी या शतावरी कहते हैं। शतावरी बुद्ध बल एवं वीरे के लिए उत्तम औशदी है। ये रक्त विकार एवं वात पित शोध नाशक और हिर्दे को बल देने वाली महाँशदी है। शतावरी का जो मनुष्य नियम पूर्वक सेवन करता है। उसके सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। इससे पिलित व्यक्ति को सिद्धदात्री देवी की आराधना करनी चाहिए। इस प्रकार प्रतेक देवी आयर्वेद की भाषा में मारकंडिय बुरान के अनुसार नौ आशदी के रूप में मनुष्य की प्रतेक बीमारी को ठीक कर रक्त का संचालन उचित एवं साफ कर मनुष्य को स्वस्थ करती है। अताहा मनुष्य को इनकी आराधना और इन अधियों का सेवन करना चाहिए।